Hello friends, मैं हूं निशांत और स्वागत करता हूं आप सभी का Bihar Agriculture Academy में। सो दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे एन टी ए की ओर से, नेशनल टेस्टिंग एजेंसी की ओर से आप सभी का ICAR और CUET का exam date release हो चुका है। दोस्तों आप लोग को मैं बार बार कह रहा था, अभी तक ICAR का काउंसलिंग चल ही रहा है, ठीक है। अभी तक आप लोग का काउंसलिंग स्टार्ट ही हुआ है अभी जस्ट कुछ दिन पहले। अभी तक आप लोग का लिस्ट भी नहीं आया कि किसको कौन सा कॉलेज अलॉट हुआ है। और ICAR की तरफ से यहाँ पे एकेडमिक सेशन सेशन दो हज़ार तेईस से लेकर चौबीस तक के लिए क्या किया गया है, exam date release कर दिया गया है कि आपका एग्जाम किस मंथ में होने वाला है। आप लोग के मन में जो भावना पहले से बनी हुई थी कि सर हमारे पास एक साल का टाइम बचा हुआ है, अगर मेरा सिलेक्शन नहीं होता है तो हम एक साल का टाइम मिलेगा, हम प्रिपरेशन कर लेंगे। आप लोग के मन में अभी भी ये बहुत कई सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जिनके मन में ये चीज़ें बनी हुई है कि काउंसलिंग अभी तक नहीं हुआ है, मेरे पास एक साल का टाइम है पढ़ने के लिए, नेक्स्ट ईयर एग्जाम दे रहे हैं। तो देखिए दोस्तों, ICAR की ओर से आप लोग का date sheet result date sheet जो है अगले ईयर के लिए आ गया है। यहाँ पे देखिए I C R A I E A दिया गया है, ठीक है। आपका जो exam date रखा गया है छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस अप्रैल, ये चार डेट यहाँ पे रखी गई है। ICAR यानी कि ICAR का एग्जाम दो हज़ार तेईस में अप्रैल के मंथ में हो रहा है। अब जरा आप खुद ऐड कर लीजिए कि आपके पास कितने महीने का टाइम बचा हुआ है। आप पढ़ते हैं तो जिन भी स्टूडेंट का रैंक थोड़ा सा ज़्यादा था, जिनका इस बार सिलेक्शन नहीं हो रहा है, नहीं ICAR में नहीं आपका बिहार कंबाइंड में, अब वो बच्चा दोबारा प्रिपरेशन करना चाहता है, दोबारा तैयारी करना चाहता है, अभी तक मानिए वो सो रहा था, ठीक है। अब आप खुद ऐड कीजिए, आप खुद कैलकुलेट कीजिए कि आपके पास कितने महीने का टाइम बचा हुआ है पढ़ने के लिए, ठीक है। अगर अभी तक आप प्रिपरेशन स्टार्ट नहीं किए हैं तो प्लीज़ इसका प्रिपरेशन स्टार्ट कर दीजिए। डेट शीट आपकी आ चुकी है, ठीक है। अप्रैल के मंथ में आपका एग्जाम होने वाला है। आगे बात करते हैं, यहाँ पे CUET का भी डेट शीट यहाँ पे आ गया है, कॉमन यूनिवर्सिटी एंट्रेंस टेस्ट, इसका जो exam date रखा गया है वो इक्कीस से लेके थर्टी फर्स्ट मई तक रखा गया है, यानी कि इक्कीस मई से लेके इकतीस मई के बीच में आपका होगा, ठीक है। अप्रैल में आपका ICAR होगा और मई में आपका CUET का एग्जाम होने वाला है, ठीक है। आपका डेट शीट दिया गया किसके ओर से, एन टी ए की ओर से भी जारी किया गया है। सो प्लीज़ आप लोग से रिक्वेस्ट है, जिनका भी रैंक हाई है, अभी तक स्टार्ट नहीं किया नेक्स्ट ईयर के लिए प्रिपरेशन, तो स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि आ, आगे आने वाले टाइम में आपको सब कुछ कवर आपको कवर कवर करना बहुत ही मुश्किल हो सकता है आपके लिए, ठीक है दोस्तों। Thank you so much. ये पी पी टी अभी आपको टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगी, टेलीग्राम ग्रुप का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। ओके, thank you. उम्मीद करते हैं आपको हर एक चीज़ पता चलेगा यहाँ से।